अस्सलाम दोस्तों। दोस्तों आजकल बढ़ती महंगाई ने हमें इस कदर मजबूर कर दिया है कि हम यूट्यूब पे आते हैं और ये सीखना चाहते हैं कि पैसा कैसा कमाया जाए, और वीडियो देखते हैं किसी की 10 मिनट की, उसमें लिखा होता है कि एक वेबसाइट बनाओ, आर्टिकल लगाओ और पैसा आएगा। उस वीडियो को देखकर हम वेबसाइट बनाते हैं, 2-3 हज़ार रुपये अपनी जेब से लगाते हैं वेबसाइट के ऊपर, लेकिन बाद में ये समझ नहीं आता कि यार आर्टिकल कैसे लिखें। और कुछ 90% लोग अगर गलती से आर्टिकल लिख लेते हैं तो उनके आर्टिकल के अंदर इतनी मिस्टेक्स होती हैं, उनको तो जनाब एसईओ का ही नहीं पता होता कि एसईओ कैसे करें। और गलती से कोई एसईओ कर लेता है तो वो आर्टिकल रैंक नहीं होता। 5 दिन लगाकर अगर बंदा गलती से आर्टिकल लिखता है, एसईओ करता है और लगा देता है और रैंक ना हो तो सर पकड़ के बैठ जाते हैं कि यार हमारी मेहनत बेकार होगी, और उसके बाद उस वेबसाइट की तरफ दोबारा कभी देखते भी नहीं है। इस प्रॉब्लम का एक सोल्यूशन मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। एक ऐसी टूल है जो आपको 100% फ्री आर्टिकल लिख के देगा, एसईओ भी करके देगा और एडसेंस की अप्रूवल भी आएगी। तीनों चीज़ें आपको एक ही साथ मिलने वाली हैं, लेकिन इसमें स्टेप बड़े कॉम्प्लिकेटेड हैं। स्टेप बाय स्टेप आपको समझना पड़ेगा कि ये करना कैसे है। दोस्तों फ्री में तो हर चीज़ मिल जाती है, लेकिन उसका करने का तरीका बहुत जो है वो यूनिक होना चाहिए। अगर आप तरीका यूनिक इस्तेमाल करते हैं और समझ के करते हैं तो आप अच्छे पैसे कमा सकते हैं। तो चलिए आपको मैं बताने वाला हूँ फ्री यूनिक आर्टिकल कैसे मिलेगा, उसके बाद आपने जो है वो कैसे आपको जो है, चलिए मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको फ्री यूनिक आर्टिकल कैसे मिलेगा, एसईओ कैसे होगा, एडसेंस की अप्रूवल कैसे आएगी, कॉपीराइट फ्री कैसे होने वाला है, सारा आपको इसी वीडियो में मिलने वाला है। उससे पहले दो चीज़ें हमेशा याद रखें। एक, जब भी आपको कोई नॉलेज मिलता है और ख़ास तौर पे पैसे कमाने के हवाले से बात की जाए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। नीचे एक शेयर का बटन होता है, व्हाट्सएप के ऊपर आपके पास इतने लिंक्स हैं, 4-5 लोगों को शेयर कर देंगे वीडियो तो किसी का फ़ायदा हो जाएगा, लोग आपको दुआएं देंगे। याद रखें, नॉलेज जितना शेयर करेंगे, जितना लोगों के लिए सोचेंगे, उतना ही ज़्यादा आप अर्न कर पाएंगे। दूसरी चीज़, नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसको मिस मत करें, उसको सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को दबा लें ताकि तमाम जो जितनी भी मैं इन्फॉर्मेशन वाली वीडियोस आपके लिए लेकर आता हूं आपको मिलती रहें। दोस्तों मेरी वीडियोस ऐसी होती हैं जो कि एक तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करती हैं, दूसरी मैं कभी भी बगैर टेस्ट किए हुए वीडियो नहीं डालता हूँ। मैं पहले उस वीडियो को टेस्ट करता हूँ, इसलिए मेरी वीडियो की क्वांटिटी बहुत कम आती है। मैं बहुत कम वीडियोज़ अपलोड करता हूँ, पहले मैं खुद एक्सपीरियंस करता हूँ उस चीज़ का, फिर आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। चलिए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। तो ये दोस्तों मेरे सामने लैपटॉप की स्क्रीन पे एक वेबसाइट मौजूद है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन इस वीडियो को एंड तक देखें क्योंकि जो मैं चीज़ें आपको बताने वाला हूं वो अगर आप खुद जाके ट्राई करेंगे तो आपको समझ नहीं आएगी। तो सबसे पहले साइन अप करेंगे, साइन अप फ्री पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपने अपना ईमेल और पासवर्ड डाल लें या कंटिन्यू विद गूगल कर लें। तो यहाँ से जो है हम जो है साइन अप करेंगे, वो भी अपने ईमेल आईडी के साथ। ईमेल का आईडी होना आपके पास बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ से जो है मैं अपना एक जीमेल का आईडी इसके साथ लगा देता हूँ। तो ये ले जी, मैंने जीमेल के आईडी के ज़रिए साइन अप किया और ये देखें जी सामने मेरे एक जो है इसका इंटरफेस ओपन हो गया। यहाँ पर आप पढ़ें, your 7 day free trial include our basic plan and 5000 word credits.
अब यहाँ पे एक बहुत चीज़ ध्यान से समझने वाली है, ये आपको हमेशा के लिए फ्री आर्टिकल नहीं लिख के देगा, लेकिन अगर आप ईमेल बार-बार क्रिएट करते हैं, हर बार नई ईमेल से जाएंगे तो आप नया आर्टिकल लिख सकते हैं। तो ईमेल आप 100 क्रिएट कर लें, 100 आर्टिकल लिख लें, वो आप पे डिपेंड करता है। तो नॉर्मली आर्टिकल का टाइप वर्ड्स होते हैं, 2000 वर्ड्स का आर्टिकल होता है, तो ये आपको दे रहा है 5000 वर्ड, मतलब एक ईमेल के जरिए आप 2 आर्टिकल आराम से लिख सकते हैं, और वो भी कॉपीराइट फ्री और वो भी एसईओ वाले। आप चलिए स्टार्ट करते हैं कैसे करना है। तो गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले तो आपने इसको बता देना है कि यहाँ पर आप क्या करने वाले हैं। आप एसईओ मार्केटर हैं, ईमेल मार्केटर हैं, कॉपीराइटर हैं, आप क्या हैं। तो यहाँ पे मैं फ्रीलांसर को क्लिक करूँगा, नेक्स्ट करूँगा। यहाँ पर वो आपसे पूछ रहा है कि आपकी कंपनी में कितने लोग काम करते हैं। अगर आप अकेले हैं तो जस्ट मी पे आपने क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट कर दें। नेक्स्ट करने के बाद ये आपसे पूछ रहा है how did you hear about us, कि आपने हमारे बारे में कहाँ से सुना। तो आप मेरे से सुन रहे हैं यूट्यूब से, तो यूट्यूब को क्लिक करके नेक्स्ट कर दें। नेक्स्ट करने के बाद ये आपसे पूछ रहा है कि आपने क्या करना है, वेबसाइट टारगेटिंग मैसेज करना है किसी को, डेटा ड्रिवन एडिटर करना है, या ब्लॉग कर, लिखना है, आपने आर्टिकल लिखना है। तो यहाँ से मैं ब्लॉग लिख के नेक्स्ट कर दूंगा। अच्छा दोस्तों, ब्लॉग लिख के नेक्स्ट करेंगे तो ये आएगा describe the blog you want to create. अब यहाँ पर आप मुझसे पूछ रहा है कि आप कौन सा ब्लॉग क्रिएट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको मैं, यहाँ पर आपने अपना सिर्फ टाइटल देना है, how to rank. यहाँ पे देखें जी, मैंने एक आर्टिकल दे दिया, how to rank your YouTube videos with the help of optimization, SEO optimization, ठीक है। अब यहाँ पर एक ये खुद ही मुझे टॉपिक भी बताएगा। अच्छा, यहाँ पर अनडिफाइंड इंडस्ट्री आ रहा है, तो यहाँ पे मैं सोशल नेटवर्क, नेटवर्क है, मतलब यूट्यूब एक सोशल नेटवर्क है, उसको सिलेक्ट करूँगा। तो यहाँ से मैं उसे कहूँगा कि मुझे एसईओ भी बता दे दी, तो यहाँ से मैं इसे एसईओ के लिए दे दूंगा ऑप्टिमाइजेशन, ठीक है। और यहाँ से रिलेटेड कीवर्ड में मैं लिख दूंगा वीडियो ऑप्टिमाइजेशन, वीडियो एसईओ भी करेंगे तो चलेगा। अब यहाँ से मैं नेक्स्ट करूँगा तो एक मुझे ये टाइटल जनरेट करके देगा कि भाई ये टाइटल जनरेट करके आपको खुद देने वाला है, वो भी कॉपीराइट फ्री में। अच्छा, टाइटल पे ज़्यादा कॉपीराइट आता भी नहीं है। यहाँ पे देखिए जी, ये कह रहा है SEO optimization tips to help your rank your YouTube videos. कितना ही कमाल का टाइटल है, कोई भी पढ़ेगा तो यार वो कहेगा कि इस पर क्लिक करना चाहिए, और eighty percent, eighty one percent chances है कि ये आपका आर्टिकल रैंक करेगा। तो यहाँ से जो भी आपको टाइटल अच्छा लगता है आपने वो वाला सेलेक्ट कर लेना है। मैंने फर्स्ट वाला सेलेक्ट किया, नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे आउटलाइन जनरेट करके देगा, जो आपका, अ, इंट्रो पैराग्राफ होता है बेसिकली, उसके नीचे एक आउटलाइन होती है, यहाँ पर वो देगा। तो यहाँ पे मैं उससे पूछ रहा हूँ keyword research, title, description, tags. तो यहाँ पे मैं इसको फर्स्ट करके ये सारा मुझे इसी तरह से खुद बना के देगा, इसे मैं नेक्स्ट कर दूंगा। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर जनाब आप देखें कि अब आपने उस आर्टिकल के अंदर 10 पॉइंट आपको मेंशन करके बता रहा है। सेक्शन 1 में आपका कीवर्ड रिसर्च आएगा, सेक्शन 2 में टाइटल टैग आएगा, सेक्शन 3 में क्रिएट अ कंपेलिंग वीडियो आएगा, यूज द राइट फिल्मिंग द, इसी तरह से बहुत कुछ, ठीक है। अब यहाँ से वो कह रहा है कि इंट्रो पैराग्राफ आपका ये वाला है, इसमें 44% चांसेस हैं कि ये पैराग्राफ रैंक करे, तो मैं पहले को सिलेक्ट करके नेक्स्ट कर दूंगा। ये इंट्रो पैराग्राफ इसने बना दिया है, ठीक है। उसके बाद con-, अ, कंटिन्यू टू एडिटर करेंगे। जैसे आप एडिटर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे प्रोजेक्ट ब्रीफ आएगा, इसे आप गॉट इट कर लें, ठीक है।
अब यहाँ पे देखें जी, पहला अब आपका सेक्शन वन था कीवर्ड रिसर्च का। तो कीवर्ड रिसर्च में आप इसे बता दें, तो यहाँ से देखें जी कीवर्ड रिसर्च में मैंने लिखा how to find a good keyword, तो इसे जनरेट कर दो। तो जैसे ही मैं कीवर्ड रिसर्च पे इसे जनरेट करूँगा, इंस्ट्रक्शन मैंने इसे यहाँ पे देते जाना है और ये पैराग्राफ खुद ही जनरेट करता जाएगा। तो ये कह रहा है first step to optimization your videos for SEO is to find a good keyword. Once you know what your video is about, you can search for other videos that are about the same topic and what keywords they are using. तो एक छोटा सा उसने बना दिया, आप उसको डिटेल देंगे थोड़ी सी तो वो आपको मज़ीद अच्छा सा बना के देगा। अब यहाँ पे आ गया टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन और टैग्स। तो यहाँ से हम जो है ए, सारा जो है एक बार मैं क्रिएट कर लेता हूँ थोड़ा थोड़ा सबके बारे में, और फिर एट द एंड आपको दिखाता हूँ कि कैसे ये निकल के आता है। तो दोस्तों ऊपर वाले मैंने सारे लिख लिए हैं। अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर अगर आपने इंस्ट्रक्शन नहीं देनी इसको तो उसके बगैर भी आप जनरेट कर सकते हैं। वो कैसे, यहाँ पर आप देखें कि आपने सिंपल जनरेट पे क्लिक करना है, क्योंकि ये वाला ऑप्शनल, ये वाला जो आपके पास ऑप्शन है ये ऑप्शनल है। इंस्ट्रक्शन आप देंगे तो ये बेटर जनरेट करके देगा, लेकिन अगर आप कहते हैं कि मैंने इंस्ट्रक्शन नहीं देनी तो यहाँ से आप ऑप्शनल इसको जो है वो जनरेट पे क्लिक करेंगे तो ये जनरेट करता जाएगा ऑटोमेटिकली। तो इंस्ट्रक्शन देना बेस्ट होता है आपके आर्टिकल के लिए। अगर आपको थोड़ा सी समझ है अपने आर्टिकल के बारे में तो आप यहाँ से इंस्ट्रक्शन देंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। तो यहाँ से सिंपली अगर आप जनरेट पे क्लिक करेंगे तब भी ये जनरेट आपको कर देगा। दूसरी चीज़ इसमें यहाँ पे आप मीडियम लेंथ है और लॉन्ग है, तो यहाँ पर अगर आप शॉर्ट लिखना चाहते हैं कोई आर्टिकल हज़ार वर्ड से कम कम, तो यहाँ से आपने शॉर्ट पे क्लिक करना है, वरना आप मीडियम पे करें और लॉन्ग पे करेंगे तो लंबा आर्टिकल आपको लिख के देगा। और यहाँ पे कीवर्ड भी है तो यहाँ पे आप कीवर्ड भी ऐड कर सकते हैं मजीद। लेकिन यहाँ पे देखें मैं आपको फ्री में करके दिखाता हूँ। जनरेट पे मैंने क्लिक किया विदाउट एनी हिंट, तो यहाँ से ये जो है वो जनरेट कर देगा मुझे ऑटोमेटिकली। ठीक है, अब यहाँ पे देखें जी मैं कंटिन्यू करूंगा तो यहाँ से देखें जी दोस्तों कंटिन्यू करने पे इसने जो है मजीद एक आर्टिकल और लिख दिया, थोड़ा सा पैराग्राफ। अब इन सबको आप कॉपी कर सकते हैं। अगर आपने डायरेक्ट इनका चेक फॉर Plagiarism करना है तो यहाँ पे देखें जी यहाँ पे लेफ्ट साइड के ऊपर Plagiarism चेकर टूल भी आ रहा है। तो यहाँ पे अगर आप Plagiarism चेक करेंगे तो आपको ये बताएगा कि ये hundred percent Plagiarism total originality है। लेकिन अगर आपको इस पर यकीन नहीं है तो आप क्या करें, ऊपर आएँ, यहाँ पर आपके पास एट थ्री थ्री वर्ड्स का एक इसने आर्टिकल लिख दिया है, तो इसे करें कॉपी, कॉपी टू क्लिपबोर्ड हो गया है। अब आप वर्ड में चले जाएं, अगर आप वर्ड में इसको पेस्ट करना चाहते हैं सारा तो आप यहाँ से वर्ड के अंदर इसको पेस्ट कर लें। ठीक है, तो यहाँ पे मैं वर्ड के अंदर इसको पेस्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे देखें जी ये पूरा आर्टिकल मैंने वर्ड के ऊपर ये आपका जो है बड़े अच्छे से इसने तरतीब दे दिया है। आपका जो है टाइटल भी, टैग भी, सब टाइटल्स भी, टोटली इसने ऑटोमेटिकली एसईओ भी कर दिया है। अब आप इस इसका जो है Plagiarism चेक करना चाहते हैं तो यहाँ से हम गूगल के ऊपर जाएंगे तो कोई भी Plagiarism जो है वो टूल ले लेंगे। ठीक है,
कोई भी वेबसाइट है जो Plagiarism चेक करती है तो यहाँ पे ये वाली वेबसाइट है, इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको डाल दूंगा, जिसके जरिए से मैं चेक कर रहा हूँ। तो यहाँ पे नीचे आएंगे, हम अपना आर्टिकल लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे मेरे ख्याल से पूरा आर्टिकल तो वो एक साथ में नहीं बताएगा, फ्री टूल की हमेशा लिमिट होती है। तो यहाँ से हम थोड़ा सा आर्टिकल उठा के चेक करेंगे कि क्या ये Plagiarism फ्री है। कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे और यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पर हम जो है कंट्रोल we paste कर देंगे। अब यहाँ पर हम अपनी सेटिस्फैक्शन के लिए एक बार इसको चेक करेंगे, चेक Plagiarism पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से देखें जी, ये डिटेक्ट करना इसने शुरू कर दिया। अब इसकी डिटेक्शन जैसे ही कंप्लीट होगी हमें पता लग जाएगा कि हमारा article क्या एडसेंस की अप्रूवल हमें दिला सकता है या नहीं दिला सकता। अगर दोस्तों आपका article 100% Plagiarism फ्री है, दूसरा एसईओ बहुत तरीके से किया गया है, तीसरा आपके टाइटल डिस्क्रिप्शन टैग्स बहुत ही ज्यादा मेंटेन्ड है, तो एडसेंस की अप्रूवल मिलना 100% पॉसिबल है। मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी, उसमें जो, जो टूल था उसके अंदर क्या होता था, एक बार ही सारा article जनरेट करता था लेकिन एसईओ करके नहीं देता था। तो ये वाला जो टूल है ये बेसिकली आपको एसईओ प्रोवाइड करता है। एसईओ बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों किसी भी article के लिए, तो ये ऑटोमेटिकली आपको एसईओ प्रोवाइड करता है, आपका टाइटल डिस्क्रिप्शन टैग आपको टोटल प्रोवाइड करके देता है। इसीलिए ये टूल मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगा। तो ये देखें जी, इसने हमें यहाँ पे बता दिया कि 100% unique article है, 0% प्लेगरिज्ड है। तो मतलब इसके अंदर कोई भी कॉपीराइट इशू आपको कभी भी नहीं आने वाला एडसेंस की तरफ से। इसको आप उठाएं, अपनी वेबसाइट के ऊपर डालें, पेस्ट करें, एडसेंस की अप्रूवल लें और दोस्तों के साथ ऐसी वीडियोस को जरूर शेयर करें जो कि बेचारे ब्लॉग्स लिखते हैं या पैसे कमाना चाहते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज।